हेलो स्टुडेंट्स यह हमारा लेक्चर नमबर थ्री चेप्टर चल रहे हैं अल्कॉहल फिनॉल्स और इतर अल्कॉहल की पांच प्रिपेशन हम पढ़ चुके हैं और ऐसे ही हमने फिनॉल की पांच प्रिपेशन पढ़िए हैं आद इस चेप्टर को कंटिगू करेंगे physical प्रोपतीस ओफ एलकोहल्स आद फिनॉल्स तो टॉपिक यह है आज का फीजिकल प्रोपरटीस दो assisting होती है लेकिन हम इस convene स्थेचिश करना हैं जैसा कि हमने का फ्लुकुमें को डिसकस किया था तो पहले के बात करेंगे तो सबसे पहले बढ़ेंगे वोईलिंग पॉइंट के बारे में कि वोईलिंग पॉइंट को जो बॉइलिंग पॉइंट है किसी भी फॉंक्शनल गुरूप का वो हम पहले कंपेर करते हैं किस से उसके क्यांतिक हाइड्रोकारबन से दिसे माल वागे मैं एल्कोहन स्की पॉइलिंग पॉइंट है वो उसके कॉर्सकांटिक हाइड्रोकारबन से और एवन हेलो की इन से वह जाएदा कि सबसे स्ट्रॉंग इंटर उनप्रेंपिलर फोस्कोंटी है इस वी कुन सी होगी डाइपोर डाइपोर और सबसे वी कौन सी होती है वीक वंडर्वाल फोर्स कैसे मॉलेकूल में एक्जिस्ट करती है नॉन बोलर कैसे मॉलीकूल में एक्जिस्ट करती है और फोर्वांटिंग वैसे यह भी पॉलर मॉलेकूल कंटीञ थे लिए ज्यादा होती है पॉलर्वाट से इसलिए इसका फोर्स क्या होगा होगा स्ट्रॉण गर्वाल की बात पर है इंटर मोलोक्राव्यान कि इसकी बढ़े से सबसे स्ट्रॉंग फूर्स है तो बॉइलिंग ज्यादा होगा किस से विक बंडर्वाल किसमें होती है है यह बड़ा होगा तो यह बड़ा है तो यह क्या है एलकॉहल में इंटर मॉल्टिक निख रहा है यह पूरा मॉल्टिक यह इसका है इसका है इसका है सबसे ज्यादा होगा सबसे ज्यादा का मतलब हम बात कर रहे हैं है और है इसो मेरिक अल्कॉहल कुंकि दूम्हें बड़ाइंगे तो ब्रांचिन बनना स्टाट हो जाएगी चाहिए अधिए प्राइंब्र फ्राइब्राइम्टर थे यह प्रास्ति होने से सब्सक्राइब होने से क्या होता है सब्सक्राइब होने से क्या होगा हमेशा याद रखना अगर स्ट्रेट होगी तो मौलेक्लों से वेल्पेक्ट होगे और अगर ब्रांचिंग होगी तो ब्रांचिंग होने से क्या होगा सब्सक्राइब करता है सब्सक्राइब करेंगे कि फिनॉल्स के पॉइलिंग पॉइंट की यह तो इंपाल्स की बात हो रही है क्योंकि एक साथ बढ़ रहे हैं चीजिश क्लियर होके हम बात करते हैं कि अच्छा फिनॉल का भी बॉइलिंग पैंट जो है अगर मैं कंपेर करूं उसके कॉरसफोंडिंग हाइड्र कारवन से यह एक यहां यह से तो फिनॉल का भी पॉइलिंग पॉइंट जाता होगा अगें क्योंकि फिनॉल्स में भी क्या होती हैं इंटर मॉलिक्टिलर हाइड्रोजन बॉणिक कैसे निखाना है कुछ नहीं करना बिल्कुल सिंपल है यह यह आर्पॉर्ट और वह सब को पता ही इस ऐख इसार ना चॉड़ की निचनि जोड़ सकते हो कोई लिक्कत नहीं ह। गया है, कैसे भी सकते हो ठीक है एक साइड भी कर सकते हो दो साइड भी कर सकते हो इस होगी तो एक प्रॉपर्टी आज हमने डिस्किस कर ली है इसको अच्छे से याद कर लेना अब चलते हैं सेकेंड फिजिकल प्रॉपर्टी जो सबसे मेर होती है वो क्या है वो है सॉल्यूपरिटी चीज चीज अगर हम और के निक विस्टी बढ़ रहे हैं और हम सॉल्यूपरिटी की बात कर रहे हैं तो तुम्हें पताई होगा कोई भी ऑर्गेनिक कंपाउंड वोटर में सॉल्यूपर होगा जब वोटर के साथ क्या बना लेगा हाइड्रोजन बांड तो अल्कोहल सबको पते हैं यह वो वाटर के साथ बना लेते हैं एक विए वाटर इस वाटर इन वाटर इन और परपोर्शन तो उसकान से यह अगर हम आई यह जैसे यह जैसे यह जो बढ़ेगा अब जो यह पार्ट है तो पता ही ना तो नॉन पोलर होता है इस होता है यह जैसे यह मॉलीकिलर पास बढ़ेगा इल्कॉहल इल्कायल पार्ट बढ़ेगा तो वैट वजेगी कम क्योंकि कावज यह भी है लाइक डिजोल्स लाइक वाटर इस वालेगे उन और इन वालेटी को आशे ही अगर मैं फिनॉल की बात करूं सिंपल फिनॉल की फिनॉल के सब्सक्राइब कुम होते हैं सब्सक्राइब कुम्स पाइब भीज़ करते हैं कि वाद मोत अबड़ा एक क्वाता है तो इसी वरे से इसके वाटर में का होती है comparatively to Elkoans तो चीज़ क्लिए होगी physical properties दो भी बढ़ नहीं है Solubility boiling point boiling point student जब भी compare करो गया तो inter-murcular forces देखनी है उसमें क्या है उसमें क्या है उसमें क्या है कौन से strong निकाले गए और अगर हम बात करते हैं कि तो हम बात हम यह देखेंगे कि क्या वोटर में डिसॉल होता है तो इसके बाद हम क्यमिकल यह दिस्टाइब करेंगे असराड तो एलकॉहल की पांच प्रप्रेशन पटाबाट से बताता हम किसके बढ़ी थी सबसे बहले अलकॉल की प्रपेशन पटी फ्रॉंस अचीपिटी है यह दूसरा एलकीन से बढ़ा भाइवा था ठीशन डिर्क लिए दिर्ड़ दो टाइब से और इसी में आती है एक हीड्रोबरिशन ऑक्सेटी जाए तो एलकीन से बनाया है तुस्टाइब में एक गुरुमंतर दिया था फॉर्बट दिया था रेटशन कराकर इस वह नहीं पहले था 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 है यह हैक्ट कि अबने पढ़ा था की इसमें पड़ा कि फॉर्मेल देता है पर आमरी अल्ड कोहल अैनि अधर एको प्रिइचन पाइप्र निट्रीय माई च्छक्टर पर भीड कि नित वती हुए पत्रपश्च कुल निए जिए खराई नियुकिं इस उसने कंट इसको नीएच कराया था जो थी हमने पडिए थी फ्रम ऑगेर जो ने डिना एंट मुधिस सफर्वर्दूर बाई और प्रास्ट भी पड़ी थी फ्रॉंग को में क्यों में अगें एलिल उक्षिटाइशन फोर्ण भाया है फिसिकल होगी अब हम डिसक्स करेंगे केमिकल प्रॉपर्टीस अल्कॉल फिनोल की केमिकल प्रॉपर्टीस भी एक साथ ही पड़ेंगे तो आज का जो मारा टॉपिक ह प्रॉपर्टीस पड़ेंगे उसमें पहली कौन सी पड़ेंगे हैं रियक्षिंस इंवाल्विंग क्लिवेज ऑफ बॉपर्टी पहुत बड़ी है चुकि इसको बड़े जहां से समझें वह रियक्षिन जिसमें एल्कोहल और फिनॉल में पहले सीयो बोन की क्लिवेश क्लिवेज ऑफ ओएजव ऑफिनॉल की जिसमें एल्कोहल और फिनॉल में क्या होगा क्या देखने को मिलेगा कि विस तो होता ही दो में और शब्सकों सबको पाथ है और अजो कि कह लेते हैं एसे दिनी इनका कैसा नेचर एसेडी की नेचर अगर और तो था है इस पॉस्टि पहले बात कर लेते हैं कि अगर इसको सोडिय मेटल के साथ रीट कराइए वैसे दो क्लास दस्वी में रियक्शन होती ही अधिश्यक्तर था क्लास देंग में है इस वड़ा होगा कि अगर इलकॉहल पीश टालते तो है डिज़ुश होती है जो कि सबको पता है कौन सा कौन टुटा है और इसके साथ क्या बनेगा इसको क्या बढ़ेंगे इस इस वाट सोडियम एल्क ऑक्साइड इसको बैंस करते हैं कि दो हैं तो दो यह लगेगा तो दो यह लगेगा तो जब हम एल्कोहल पे सोडियम एल्कोहल टापते हैं तो इसका मतलब है जादा है लेकिन है तो अगर मैं बात करूं सोडियम मेटल टेस्ट के नाम से दस्वी ग्लास में रेक्शन होती थी अच्छा यह रेजेंट तो मियाद आ गया होगा तो अगर बात करें तो यह फिनॉल क्या होता है सबको बता है पेंजीट के ओपर क्या हुआ कि इसको अगर सोडियम मेटल के साथ प्रीट कराएं तो क्या होगा अगें और टूटेगा तो इसमें क्या बनेगा ज्यान से देखना इसमें इसमें बनेगा भाई वो नेगरिटिव एन इसमें प्लस हाइट्रोजन इस निकलेगी इसको क्या बढ़ेगा तो एलकोहल में या फिनॉल में अगरा सोडियम मेटल का पीस रागते हैं तो ही इसमें प्रीज होती है कि पैचान क्या होती है कि बॉंस भी दबॉक्स होती है तो यह तो यह क्रूब करने की एंगोहल का भी और फिलोन का भी ऐसे डिक नेचर तो है अच्छा एक चीज जो मैंने उपर दिखाया है एक तो हमें बाइप अब मैं आज जो हमने वी टॉपिक पढ़ना था वो यह है कि ह कि किसका जाता होगा ऐसे लिए अलकोहल का या फिनोन का और उसको कंपेर करेंगे विद बॉटर यह क्लियर हो गया चलो आगे चलते हैं कि अब हमेशे हैं रखना सबसे जाता ऐसे डिक होता है भाई फिनोन कि उसके बाद होता है वाटर कि वैसे तो तुमने बढ़ा हों कि मॉटर नेटर्ल होता है लेकर बोटर की तो पी फिजश्ट पी ओजवी होता है पीच पी एज एड वी ओफ ओव एच तुमने इक लिए बढ़ा होगा कि कोई ऐसी रोजे कोई बेस हो तुनों की कुछ पी एजो पी ओशिवल निभी है फावर फावर फाइडरोकसाइड है उसने कुछ वह भी जब जब जो नेगटिव में क्यों हो सबसे चएड असली होता है और सबसे कम होता है अब सबसे कम क्यों है क्योंकि तुमने पढ़ाई होगा खेजहां तो यह यह च्छों कि पीएच पाहुत ही जान हाइडोजन एक अपर कोई बेस है तो उसकी हाइडोजन एक कंसेट्रेशन कुछ नहीं को जरूर होगी ऐसे जाता होगी अफोर्स बेस की कम लेकिए पेसी कुछ नहीं बुस्त होगी ना तो इन टर्म सोफ पी एच और इसको पढ़ रहे हैं कि फिनौन सबसे ज्यादा एस होता है प्राइब एक और पर सेकेंडरी और फिर टर्शेरी पिलाल तो इसको इस तो बिलांग करना है अब ही हम डिसकस कर लेते हैं आज यह टॉपिकां बिकरना है डिसकस हम कंपेर करेंगे इनके डिचर को सबसे पहले हम कौन सा केस अधाले थे भी पहला करते हैं वाटर का का और अल्कोहल का चाहिए अंबेरिजन ओफ कि वाटर एंड कि एल्गोड है कि देखो वाटर का फार्मला सबको पता है इस त्रू होता है इसको मैं ऐसे लिख सकता हूं कि अल्कोहल का फार्मला क्या होता है आर और ऊच अधिक जिसमें सबको पता है एसे लिख से किसका जाता होगा जिसका ओएच बॉन टूटना होगा असान कि वैसे तो मुझे बता है वाटर ज्यादा इस लिख है आप महले सबीख है अब यह होगा अभी हम इस इस को इस प्लिंद कर देते हैं जिसका ओएच बॉन टूटना असान होगा वह इसली हाइडरोजन आइन देगा तो उसका इसे लिख रूप होगा चाहता है तो हम यह देखने कि किसका टूटना असान है किसका मुश्किल पहले तो मैं बाग कर लेता हूं अधिक देखो एलकोहल में ऑक्सिजन से एक तरफ जो और यह होगा है कि यह जो सिग्मा एलेक्ट और हाईडरोजन के बीच में नेगर्ट रॉलेसे टो सिग्मा एलेक्टरों रिपैल विस्टर फजेंगे वैसे तो ऑक्सिजन जो है इन सिए ऐखानी क्या क्रारा है इसकील पढ़ा तो उसलीया को था पाएगा यानि की जो होगा मुश्किल अब बॉर्टर के केस में क्या है यह कम से कम होने से क्या है कि बहुत होगा है यह तो बहुत बढ़ी हो इस अब बात कर लेता हूं अब बात कर लेता हूं अब बात कर लेता हूं प्राइम्री एल्कॉहल में क्या होगा सबको पता है एक अलकाइल है कि से किन्डरी एल्कॉहल में क्या होगा दो यॐ होगे और टिर्श्री एल्कॉहल में क्या होगा तीन एल्कॉहल होगे करेंगे प्लस आई इंडेंटिव इफेक्ट इन से बढ़ायें यह बहुत ज्यादा भुद्ग होगा तो पुर्श्रय पीड में तों थी थी पर सब्सक्राइब किला तुछ गोड़ा जादा न्यादा तो इस नियुक्त क्लियर होता है कि वॉंट जो है एल्कॉहल मांदि कि आलकॉहल जो है सब्सक्राइट मॉर्ट फ्हें चोब करते हैं फिनॉल को और एल्कॉहल कि यह फिनॉल को हम वाटर और इनकोल दोनों से कंपिर कर सकते हैं कि अगर मैं फिनॉल की बात करूं तो देखो एरोमेटिक में तो हमेशा रेजरेंटिंटिंग स्रक्चर से बता लगेगा जैसे क्लोरोमेटिंग में भी बढ़ा हमने नुक्लियोफिलिक सब्सेटिशन एक्ष बनाओ तो उक्सिघ्र की बस लौन पीर है इस कार्पन की साथ क्षा टोनीट करके एक बनाई लिए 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 को ते नेक्स्ट पर तो नहीं तो बैब तो रिए तो चाल्ज लेगे तिम यहां डबल था यहां यहांकि यहां पासिव कि आब अपन की पांस हो जाएगे घार जट भी है तो पांस वे सक्ते डबल टूटेगा एलेक्टरों चले जाएगे नेक्स और फ्रेज बॉलेगा देखो यहाईग मियां डेबल यह औहर एच एलेक्ट्रों पियर ओच पयों कि इसके बात इसा वाइं दूटेएगा यहाई इस तरीकेसे ह हम इसकी डी लोकलाइजेशन दिखा सकते हैं डबल नेगेटिव उपर तो सारा सही भी है आखरी स्ट्ट में जहागा और स्ट्रक्टर बनेगा डबल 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 सिंगल और अब रेजिनेंटिंग स्ट्ट्टर जो है वह उसमें नॉटिस करने होते हैं यह वाले पहला और रास तो एक सेमी चीज़ होता है अंदर के स्ट्ट्रॉस देखे हैं कि अंदर के स्ट्रॉक्टर्स में क्या देखने को मिल रहे हैं कि ऑक्सीजन और हाइड्रोजन में ऑक्सीजन ने एक्वायर कर लिया है इसको हम पढ़ेंगे प्लस आरेक्ट एलेक्ट्रॉन डोनेट करा है रिंग को बैंजीन रिंग से जो एटम जुड़ा है उसने रिंग को प्लस आरे इस विड्रों करता है तो मैनस आर जिसके पास नौन पर होंगे वह तो हमीशार इंको टोनेट करेंगा यह तो सबको बते हैं तो नाइट्रों और एक करदोने इस इस कबड़ा ध्यानक नहीं यह तो रोकिसमें आते हैं एलेक्ट्रों विड्राइंग रोग में अब फिनॉल की केस में क्या है कि दूटू प्लस आरेट इंफिनॉल डूटू इसे बहुत ज्यादा बढ़ेगी पोलेरी बहुत ज्यादा बढ़ेगी तो बहुत तो बहुत ना होगा असां इसलिए फिनॉल सबसे ज़्यादा आज़ीं होता है यानि जत्राया ज्यादा ज्यादा पॉजभ शार्ज होगा चाहतना प्लेरी करेंगी और गट्ने से बांड स्ट्रॉंग होगा पुलेरी पढ़ने से बुट होता है बीक तो एसलीं एक्रिए अज उद्ब तो स्टूडेंट्स तुम्हें समझ आ गया है यह टॉपिक कि सबसे जाता है से डिकनेशर किसका होगा पिनॉल का पिर एल्कोहल में भी सबसे ज्यादा प्राइम्डी एल्कोहल और फिर होगा अब हम इसमें एक टॉपिक और इसमें हम करेंगे यहां तक क्लीर होगे सबको चल कि फिनॉल का इतना ज्यादा एसे डिक होता है सबसे ज्यादा इसलिक तो ही सबको बता है कि वह एक एसे लोगी यह वेस सबको बता है और निकालता है और बनता है एक सॉल्ट के बनेगा तो यह रियक्शन भी प्रूव करती है इसका इसलिक नेजर कि फिनॉल में क्या है इसका इसलिक नेचर अब एक इंटर्सिंग प्रेक्ट देगा यह तो फिनॉल की बात कर रहा हूं कि अगर मैं अलकोहल लो और उसको रिएक्ट कराऊं विद बेस एडिवेच है तो क्या होगा बता सकते हो मॉस्त हो जो मैं बता ले तुम क्या बरेगा कि और यह रीक्ट करेंगे कि यह करेंगे यह बियस है यह लिस्ट ऐसे लिए कि मोर बिसिक और बेस के साथ रियक्ट नहीं करता है इस जिसके द्यान दखें तो यह एक्षन जो है एलकॉल फिनों में हम डिस्टिउगुश करने के लिभी उसका सकते हैं डिस्टिउगुश टेस्ट में भी नावा सकती है तो इस इसको बड़े अच्छे से समझ दो इसको व्याद अपना अब एसे डिक करेक्टर हमने कर लिया ह अब जो नेक्स टॉपिक इसमें आता है वह है इफेक्ट ऑफ सब्स्टिट्यूइंट्स अब एसेडिक नेचर ऑफ फिनों मालों अगर फिनों से कुछ सब्स्टिट्यूइंट्स जूडएं रिंग में जैसे बिधाएं अगर सब्स्टिट्यूइंट्स से जुड़ा है फिनों में तो उनका क्या इफेक्ट पड़ता है फिनों के एसेडिक नेचर पर देखो कोई साफ सेदी सी बात है दो तरह के पूरूप चूडएंगे रिंग में कोई भी अगर हम फिनों पिणौन का एक वसे सोलीशन लेते हैं आधे लिकी वाटर तो इसके तरीखे से लिख लेता हूं कि अगर हम पिनॉल का एक्वस्ट लेते हैं तो क्योंकि तुमने बढ़ा होगा अगर यह एसिड है तो है सब्सक्राइब इस डिशॉर्ण इन वोटर इंट डिसॉसिएट टुप हाइड्रोजन आए यानि कि यह दिसॉसिएट हो जाएगा तो यह बन जाएगा यह बन जाएगा है अगर आप एक बनेगा ही बनेगा ही बनेगा यह लेगा है और सब्सक्राइब बढ़ा है दस्वी क्लास में कि एसे डिशॉर्ण इन वोटर इस डिसॉसिएट्स तु प्रड्यूस हाइड्रोजन आएड्रोजन आइन का बाएंगे जब बनेगा ही बनेगा तो हम बात कर रहे हैं कि फिनॉल से अगर कोई सब्सक्राइब चुड़ा हो फिनॉल फिनॉक्से कि मैं कि एक जांबत से कर रंगो तुमें कि देखो सबको बत है फिनॉल फिनॉक्साइड तो बनाए गई अगर दिखाना चाहूं तो ऐसे भी दिखा सकते हो जैसे यह था ओ एच इसके पास अब आ जाएंगे तो फिनॉल फिनॉक्साइड तो बनाएं गई अब अगर रिंवे सब्सक्राइब जुड़े हैं तो सब्सक्राइब दो तरह कि होंगे या तो होगा एलेक्ट्रों विड जो सबसेटेव इस नेगेटिव चार्ज को खतम करेगा यह जुड्राइज करेगा वह सब्सक्राइब डियाले करेगा और जो सब्सक्राइब सब्सक्राइब तो सब्सक्राइब करेंगा एंड इंक्रेजिस दी एसेडिक करेक्टर जो एलेक्ट्रों ग्रॉप होगा वह फिनॉल की एसेडिक को बढ़ा देगा क्योंकि फिनॉल बनाएगा यह वह बढ़ा देगा और जो पर देगा और और बढ़ा देगा तो वह एसे लीटर को कर देता है यानि की अधिक नेगेटिव है डोनेटिव देगा और नेगेटिव देने का मतलब क्या है चार्सों खतम नहीं हुआना नेट्रलाइज हो नहीं हुआ तो डीस्टेपलाइज कर दिएगा इसका मतलब क्या है जो एक्ट्रोन दोरेटिव डीस्ट्राइज करता है कि डिक्रीजीज दी ऐसे लीट करेक्टर चिक है आब मेरे पास प्लीन सब्स्ट्यूइंट से एक फिन प्रणा इनको अरेंज करना है इंदी इंक्रीजिंग ओडर और एक नाइट्रोट से देखते हैं बैए स्टेबलाइज को न कर रहे हैं वाई विड्राइज वाला विड्राइज वाले नाइट्रोट अभी बदाया था इलेक्ट्रोन ग्रूप दो ही है जो क्लास 12 में यूज होते हैं एक तो कर्पोनाइट और एक नाइट्रोट विड्रोइंग तो सबसे ज़्यक होगा उसके बाद होगा क्योंकि इसको कोई ग्रूप की नहीं जुड़ा है कम से कम बढ़ा तो नहीं रहाना कि अलकाइल डॉनेटिंग है डीस्ट रिप्लाइज करेगा एसली क्रेक्टर गडाएगा तो सबसे कम से लिग होगा ही तो इस तरह के स्टुडेंट जो है कुशन जो है एक प्लिकेशन बेस्ट कुशन सी बेसी में पूचे जाते हैं कि अर्च्ट करो इन इंडियर इंडियर सब्सक्राइब तो आज लेक्टर में खतम करते हैं यहां तक इसको अच्छे से बढ़ें और लेक्टर खतम करने से पहले एक एंडियर टी का क्वेशन है इस टॉपिक पर बेस इन टेक्स्ट कुशन है उसको आप आज पढ़ेंगे उसमें चार-पाच कंपाउंड है टीक है 2,4-nitrophenol तूपोर चार-पाच इंपाउंड है उनको अर्रेंज करना है इंदी इंग्रीजिंग ऐप्रीजिंग एंजिद स्ट्रेंग तो उसको आप करेंगे अच्छी से यह ज्यादा काम नहीं करा हैं यहां तक पढ़े और प्रीवेस जो है वह साद की साथ उसको रिवा इसको लिखे, याद करे और इसको रिवाइज करे बाबाद, चाहँ है, चाहँ